Welcome to Sarita's cookery classes. आज आप और हम मिलकर बनाएँगे paneer tikka.
Paneer tikka हरी चटनी और मसाला प्याज के साथ बहुत ही अच्छा लगता है। यह एक हेल्दी डिश है। हरी चटनी बनाने के लिए हम एक जार में दो कप धनिया लेंगे। यह सौ ग्राम है। हमने इसे अच्छे से वॉश कर लिया है। दो हरी मिर्च, एक छोटा टुकड़ा अदरक का, आधा छोटा चम्मच जीरा, आधा चम्मच chat masala, चौथाई चम्मच नमक नमक स्वाद अनुसार डाल सकते हैं, चौथाई कप दही। इसे लिड से कवर करके ग्राइंड कर लेंगे। green chutney को हमने एक बॉल में निकाल लिया है। paneer tikka बनाने के लिए हम 200 ग्राम पनीर लेंगे। ये रूम टेम्परेचर पे होना चाहिए। पनीर को हम डाइस में काट लेंगे। एक बड़ी साइज़ की शिमला मिर्च लेंगे हम। शिमला मिर्च से सीड्स को निकाल देंगे और शिमला मिर्च को हम डाइस में कट करेंगे। एक बड़ा साइज़ का टमाटर लेंगे, इसे डाइस में कट करेंगे और टमाटर के सीड्स को भी निकाल देंगे। हमने पनीर, शिमला मिर्च और टमाटर को काट लिया है। हमने छोटे साइज़ के प्याज लिए हैं। आप यदि बड़े साइज़ का प्याज ले रहे हो तो स्लाइसेस में काट करके ले सकते हैं। पनीर को मैरिनेट करने के लिए एक बोल में हम आधा कप बंधा हुआ दही लेंगे। ये हंकर्ड है। दो चम्मच बेसन, आधा चम्मच chat masala, आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधा चम्मच नमक नमक स्वाद अनुसार ले सकते हैं, आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर, आधा चम्मच अमचूर पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच भुना जीरा, आधा चम्मच ginger paste, आधा चम्मच गार्लिक पेस्ट, आधा चम्मच चिली पेस्ट, दो बड़े चम्मच हरी चटनी, आधा नींबू का जूस। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम ऐड करेंगे कटा हुआ पनीर, प्याज, शिमला मिर्च, टमाटर। इन्हें अच्छे से मिक्स करेंगे। paneer tikka में स्मोकी फ्लेवर देने के लिए अब तंदूर की ज़रूरत नहीं है। हम एक कोयल लेंगे, इसे गैस बर्नर पर पाँच मिनट रखकर जला लेंगे। अब हम इसे एक कटोरी में रखेंगे। एक चम्मच मेल्टेड घी डालेंगे और तुरंत प्लेट से कवर कर देंगे और इसे एक घंटे के लिए साइड में रखेंगे। paneer tikka को रखे हुए एक घंटे से ज़्यादा हो गया है। अब हम कटोरी को निकाल देंगे। आप इन्हें सोटे स्टिक या टूथपिक किसी में भी पिरो सकते हैं। हम एक टूथपिक लेंगे। सबसे पहले शिमला मिर्च, फिर टमाटर, प्याज, पनीर को हम पिरो कर इसी तरह से सभी स्टिक्स को तैयार करेंगे। हमने सभी paneer tikka स्टिक्स को तैयार कर लिया है। इस मसाले को आप दोबारा से paneer tikka बनाने में यूज़ कर सकते हैं या फिर मशरूम टिक्का बना सकते हैं। एक नॉन स्टिक पैन में हम दो बड़े चम्मच बटर का डालेंगे और इसे लो फ्लेम पर मेल्ट करेंगे, नहीं तो बटर जल जाएगा। अब हम चार पाँच paneer tikka स्टिक्स को रखेंगे। आप इसे ओटीजी में भी ग्रिल कर सकते हैं। हमें paneer tikka स्टिक्स की साइड को चेंज करके चारों तरफ से सेकना है। paneer tikka रेडी हो चुके हैं। अब हम फ्लेम को बंद कर देंगे। हम paneer tikka को हरी चटनी और मसाला प्याज के लच्छे के साथ सर्व करेंगे। paneer tikka पर थोड़ी थोड़ी हरी चटनी रखेंगे। chat masala स्प्रिंकल करेंगे। यदि आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thanks for watching my video.